हलो फ्रेंड्स पेड़ी रेसिपीज में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज हम लेकर आए हैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी और बहुत ही न्यूट्रिशियस और हिल्दी ड्रमस्टिक करी की रेसिपी हलो फ्रेंड्स पेड़ी रेसिपीज में आपका बहुत बस्वागत हैं आज हम बनाएंगे ड्रम स्टिक करी सेजन की फली की सबजी बनाएंगे इसके लिए हमने थोड़ा सा अद्रक लेसन ले लिया है थोड़े प्याज ले लिए है दो प्याज एक टमाटर और दो बैगन द में नदेले लिए हैं अद्रक लेस्व को घर ददरा कूट लेंगे प्याज और टमाटर को बारिक काट लेंगे यह हमने प्याज और टमाटर को काट के रख लिया है बैगन को अच्छे से धू लिया है अब इसको हम काट लेंगे बैगन के डंठल अटा देंगे और इसको ऐसे पतले पतले टुकड़ों में काट लेंगे यह हमने बैगन को अच्छे से काट लिया है एक बार इसको और दो लेंगे और इसको पानी में डुबो के रख देंगे अब देखिए यह ड्रम स्टिक को कैसे काटेंगे हमने इसे किनार से काट लिया और फिर इसका ऐसे छिलका निकालना है यहां से आधा कट करेंगे और फिर इसको ऐसे छिलका निकालेंगे इस साइड का पिनारा हमें हटा देना है अब इसके उपर का यह जो छिलका होता है यह पूरा हमें हटाना है यहां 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 है कि यह देखिए ट्रम स्टिक को ऐसे काटेंगे और इसका यह पूरा ऐसे छिलका हम निकाल देंगे अब दूसरे साइड से काटके इसका ऐसे छिलका निकाल लेंगे और बाकी बचा हुआ इस तरीके से चाको से इसका हम यह उपर का छिलका हटा देंगे इसी तरह सारी फलिया काट लेंगे और इसका छिलका हटा देंगे यह देखिए यह हमने ड्रम स्टिक के चोटे चोटे तुकड़े कर लिए इसके ऊपर का पूरा चिलका हटा दिया है और इसका दो तिन बार पानी से धूलिया है चलिए अब हम इसकी रेसिपी बनातें और ये घास पर कढ़ाई रख दी है कढ़ाई गरम हो देंगे कढ़ा ही गरम हों गई है अब इसमें डाल देंगे थोड़ा साथ तेल एक बड़ा चमच में तेल डाला है तेल थोड़ा करम हो जाने देंगे अब इसमें डाल देंगे ये ड्रम से गेढ़न संमुक्ताइभाज विए और जाने वीड़ार चमच में रॉद्ट है है भीड़ाय कॉणिक विपिए गॉर फ़े चिन हमें थेसे दिल ऐचुन se अब इसी कड़ाई में थोड़ा सा तेल और डालेंगे यह तेल अच्छे से गर्भ हो गया है इसमें डालेंगे आधा चमज राई आधा चमज राई एक सूखी लाल मेर्शेंद अब इसमें डालेंगे बारी कटहा प्याज प्याज को अच्छे से प्राय करेंगे देखिए प्याज का थोड़ा कलर चेज हुआ है अब हम इसमें डालेंगे अध्रक लेसुन यह एक चमज हम इसमें कूटा हुआ अध्रक लेसुन डाल रहेंगे अब अध्रक लेसुन और प्याज को हमें अच्छे से फ्राय करना है अध्रक लेसुन और प्याज अच्छे से फ्राय हो गया है अब हम इसमें डाल देंगे पैगन दोती में वेगन को तेल में फ्राय कर लेंगे अब डाल देंगे इसमें वन फोर चममज हल्दीका पाउडर आधा चममज नाल मेस का पाउडर वन फोर चममज गरम मसाला आधा चममज लिया पाउडर। और स्वादान सारस में नमक डाल देंगे मैंने एक चमज नमक डाला है इसी के साथ इसमें हम टमाटर डाल देंगे यह सब को अच्छे से मिक्स करने ना है अब इसमें हम यह डाल देंगे रमस्टी जिसको उनने बुड़ा सा फ्राय करके रखा है इस सारी चीज़ों को अच्छे से मिलानेंगे देखे इसे हमें अच्छे से मिलाना है मसाले में एक मेट अच्छे से इसे फ्राय कर लेंगे अब इसमें डालेंगे पानी इसमें हमें इतना पानी डालना है कि यह जहें यह ड्रमस्टीक से यह सारी पानी में अच्छे से डूप जाए इतना इसमें हमें पानी डालना है और अब हाई फ्लेम पे हमें इसे पकाना है अब इससे ढख देंगे और इससे तब तक पकाएंगे जब तक कि ड्रमस्टीक अच्छे से पक नहीं जाती कम से कम 15 मेटे से हमें पकाना है यह देखे फ्रेंड्स 10-15 मेट हमने से अच्छे से पका लिया है अब यह जो है थोड़ा सा टमाटर और पैगन इसको थोड़ा सा इसे दबा कर हम मैश कर लेंगे इससे क्या होगा रस्सा बढ़िया गाड़ा हो जाएगा इस सौजन की फली जो है यह हमारी ड्रम स्टिक करी तयार है अब हम इसमें डाल देंगे बढ़िया ताजहारा धनिया और फ्रेंड्स यह बहुत ही न्यूटिशियास और हेल्डी ड्रम स्टिक करी रेड़ी है अब इसे राइस के साथ रोटी पराठी के साथ सर्व कीजिए और आपका अगर हमारी रेड़ी पसंद आई हो तो एक लाइक कर दीजिए अब तक चानल को सब्स्क्राइब नहीं किया है तो चानल को सब्स्क्राइब कर दीजिए अब मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स वीडियो झाल झाल